नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं पायल पवार और आप देख रहे हैं Vocal News Shahdol. जिला कलेक्टर ने दिए विभिन्न विभागों के अधिकारियों को निर्देश। Umaria के कलेक्ट्रेट सभागार में समय सीमा की साप्ताहिक बैठक आयोजित की गई थी, जहां कलेक्टर संजीव श्रीवास्तव ने बिजली विभाग समेत अन्य विभाग के अधिकारियों को जिले की असुविधाओं को लेकर कई निर्देश दिए। उन्होंने सभी अधिकारियों को जिला वासियों को हो रही समस्याओं का जल्द से जल्द निराकरण करने को कहा। साथ ही उन्होंने यह भी निर्देश दिए कि अगर कथित कार्य को समय पर पूरा नहीं किया गया तो अधिकारियों पर कार्यवाही भी की जा सकती है। जिले के लोगों को बार-बार खराब ट्रांसफार्मर के कारण बिना बिजली के गुजारा करना पड़ रहा है, जिसकी शिकायत कई बार जिला वासियों द्वारा प्रशासन से की गई है। इस पर एक्शन लेते हुए 7 अगस्त तक यह सभी खराब ट्रांसफार्मर बदल दिए गए थे, पर इन सभी ट्रांसफार्मर्स को समय-समय पर बदलना बेहद ज़रूरी हो जाता है, वरना ये खराब हो जाते हैं और लोगों को फिर से बिना बिजली के कई दिन गुजारने पड़ते हैं। इस समस्या को ध्यान में रखते हुए ही कलेक्टर ने बिजली विभाग के अधिकारियों को निर्देशित किया कि खराब ट्रांसफार्मर अवधि के अनुसार बदले जाएं। इसके अलावा कलेक्टर ने आबकारी अधिकारी को निर्देश दिए कि प्रतिबंधित दिनों में शराब की बिक्री पर रोक लगाई जाए और अगर दुकानदारों द्वारा नियमों का पालन न किया जाए तो उनके खिलाफ पुलिस प्रशासन द्वारा सख्त कार्रवाई की जाएगी। वहीं स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा बैठक में कलेक्टर संजीव श्रीवास्तव ने बताया कि कोविड वैक्सीनेशन प्रोग्राम के तहत जिला वासियों को वैक्सीन की दूसरी डोज का लक्ष्य रखा गया है, जिसके लिए 14 अक्टूबर गुरुवार के दिन एक विशेष अभियान चलाया जाएगा। इस अभियान में पात्र लोगों को वैक्सीनेटेड भी किया जाएगा। इसके अलावा जिला कलेक्टर ने सूचना दी है कि वह मंगलवार यानी कि आज के दिन ग्रामीण क्षेत्र में भ्रमण कर लोगों की समस्या सुनेंगे, जिसके लिए एक जन सुनवाई का कार्यक्रम भी आयोजित किया जाएगा और उन समस्याओं के निराकरण के लिए जिला के विभिन्न विभाग के अधिकारियों को निर्देश भी दिए जाएंगे। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।